हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आज मैं आप लोग को व्यक्तित्व का अर्थ, परिभाषा, प्रकार एवं परीक्षण के बारे में बताने वाला हूँ, ठीक है। ये आप लोग को B.Ed और सीटेट वगैरह एग्जामों में, D.el.ed वगैरह एग्जामों में आप लोग को बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा, ठीक है। तो आप लोग ध्यान दीजिएगा। मेनली रूप से आप लोग को B.Ed के एग्ज़ाम में और D.el.ed के एग्ज़ाम में ये सब क्वेश्चन वगैरह आ जाते हैं, ठीक है। तो उसके लिए ये सब चीज़ें महत्वपूर्ण हैं, <clears throat> तो ध्यान दीजिएगा। मैं इससे पहले आप लोग को बुद्धि पढ़ा चुका हूँ, क्या इंटेलिजेंस, बुद्धि के बारे में बता चुका हूँ। अगर नहीं देखें तो जाकर पिछले वीडियो में देख लीजिए प्लेलिस्ट में, ठीक है। अब आइए हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं। <clears throat> व्यक्तित्व का अर्थ, व्यक्तित्व मतलब होता है, इसका इंग्लिश शब्द होता है पर्सनालिटी, ठीक है। व्यक्तित्व शब्द जो होता है अंग्रेजी के भाषा पर्सनालिटी का हिंदी रूपांतरण है, ठीक है। पर्सनालिटी शब्द लैटिन भाषा के पर्सनन, पर्सोना, किस भाषा, किसमें पर्सोना, याद रखिएगा। कहीं पे शॉर्ट टाइप का जो रहता है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछ लेगा कि पर्सनालिटी शब्द जो होता है लैटिन भाषा के कौन से शब्द से मिलकर बना है, ठीक है। तो आप लोग ध्यान में रखिए किससे, पर्सोना से, जिसका अर्थ होता है नकाब या मुखौटा। इसका अर्थ, पर्सोना का अर्थ क्या होता है, मुखौटा बोल सकते हैं, ठीक है, या फिर इसका नकाब भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये ध्यान में रखिएगा। या दिखावे, दिखावा जिसे मतलब बोल सकते हैं ना, नकाब, मुखौटा या फिर दिखावा, जिसे ग्रीक नायक नाटक करते समय पहनते थे, ठीक है। अभी भी देखते हैं कि कभी नाटक होता है वहाँ पे तो क्या होता है, एक मुखौटा ऊपर से मुंह पे पहन लेते हैं, ठीक है। हमारे भारतीय परंपराओं में रामलीला रंगमंच करते समय, रंगमंच करते हुए रावण का नकाब लगाकर रावण का व्यक्तित्व करते हैं, ठीक है। मतलब कि कभी नाटक देखते हैं तो उसमें क्या होता है ना कि मुखौटा पहनकर कोई भी रावण का या फिर और किसी का, वो क्या करते हैं कि उसके व्यक्तित्व का <clears throat> व्यक्तित्व का क्या करते हैं, मतलब कि रोल जिसको बोलते हैं, ठीक है, वो रोल निभाते हैं, ठीक। प्रारंभ में व्यक्तित्व का अर्थ व्यक्ति के बाह्य रूप रंग से ही लगाया जाता था, लेकिन पहले जो व्यक्तित्व को क्या अर्थ दिया जाता था कि व्यक्ति के बाहरी रूप रंग से, ठीक है, मुखौटा के रूप में। लेकिन इस लेकिन इस व्यक्तित्व को पूर्णतः अवैज्ञानिक घोषित कर दिया गया, जिसका कारण यह है कि कई ऐसे व्यक्ति के उदाहरण मिलते हैं जिनका बाह्य रंग रूप इतना आकर्षण नहीं है, लेकिन फिर भी उनका व्यक्तित्व आकर्षण माना जाता है, ठीक है। जैसे महात्मा गांधी, अबुल कलाम आज़ाद, ठीक है, फिर ये रविंद्रनाथ टैगोर, ठीक है, रविंद्रनाथ टैगोर। तो इस प्रकार मनोविज्ञान के व्यक्तित्व का अर्थ व्यक्ति के रूप एवं गुणों का क्या समाविष्ट माना जाता है, ठीक है। तो व्यक्तित्व जो होता है वो दोनों, मतलब कि आंतरिक एवं बाहरी, मतलब कि दोनों क्या होता है, रूप और गुणों का क्या होता है, समाविष्ट होता है, ठीक है। ये नहीं कि सिर्फ बाहरी रूप देखे और बोल दिए कि ये, ये आप लोग का क्या है, पर्सनालिटी है, व्यक्तित्व है, नहीं, इसको मैं रूप और गुणों के क्या करते हैं, समाविष्ट को, ठीक है, भी लेते हैं। तो ये था आप लोग का व्यक्तित्व का अर्थ। अब आते हैं हम लोग व्यक्तित्व के कुछ महत्वपूर्ण परिभाषाएं देख लेते हैं कि मनोवैज्ञानिक अपने अपने मत दिए हैं व्यक्तित्व को लेकर। जैसे वैलेंटाइन है, व्यक्तित्व जन्मजात और अर्जित प्रवृत्तियों का योग है, ठीक है। ये सब ये सब जितनी भी परिभाषाएं हैं ये कहीं पे भी आप लोग को एग्जाम के में ऑब्जेक्टिव या फिर ये डायरेक्ट दे देगा कि व्यक्तित्व जन्मजात और अर्जित प्रवृत्तियों का योग है, तो ये आप लोग को एग्जाम में डायरेक्ट पूछ लिए जाएंगे कि किनका कथन है, तो आप लोग को मार के आना पड़ेगा वैलेंटाइन, ठीक है। तो ध्यान में रखिएगा ये सब आप लोग। गिलफोर्ड बोले थे कि व्यक्तित्व गुणों का क्या होता है, समन्वित रूप होता है। व्यक्तित्व जो होता है गुणों का समन्वित रूप होता है, ठीक। डेसिल महोदय का कहना था कि व्यक्तित्व व्यक्ति के संगठित व्यवहार का संपूर्ण चित्र है। व्यक्तित्व जो है व्यक्ति के संगठित व्यवहार का संपूर्ण चित्र है, ठीक है। अब आइए ऑलपोर्ट महोदय का क्या कहना था, व्यक्तित्व व्यक्ति के भीतर उन मनो शारीरिक गुणों का गत्यात्मक संगठन है जो वातावरण के साथ उसका अद्वितीय अद्वितीय समायोजन का निर्धारण निर्धारित करता है, ठीक है। ये आलपोर्ट महोदय का कहना था। अब आइए व्यक्तित्व की कुछ विशेषताएं, जैसे व्यक्तित्व जो होता है आत्मचेतना, निरंतर निर्माण की प्रक्रिया, शारीरिक व मानसिक स्वास्थ्य और दृढ़ इच्छा शक्ति इसका व्यक्तित्व का कारण, मतलब कि कुछ विशेषताएं इस तरह से है इसका। व्यक्तित्व के प्रकार, ये विशेषताएं कुछ हो गया। व्यक्तित्व के प्रकार में व्यक्तित्व के प्रकार से तात्पर्य व्यक्तियों के ऐसे वर्ग से है जो व्यक्तित्व गुणों की दृष्टि से एक दूसरे के काफी समान है। विभिन्न मनोवैज्ञानिकों द्वारा भिन्न भिन्न ढंगों से वर्गीकृत किया गया है, ठीक है। व्यक्तित्व को क्या किया गया है, <coughs> सॉरी, विभिन्न मनोवैज्ञानिकों के द्वारा क्या किया गया है, भिन्न भिन्न ढंगों से वर्गीकृत किया गया है, जिनमें से क्रेस्मर के अनुसार यहाँ पे देखते हैं क्या उन्होंने व्यक्तित्व को बांटा है। क्रेस्मर के अनुसार शिक्षा मनोवैज्ञानिक मनोवैज्ञानिक क्रेस्मर ने अपनी पुस्तक, इनका एक पुस्तक था, क्या था, साइकी एंड करेक्टर, ठीक है, साइकी एंड करेक्टर ये पुस्तक का नाम था इनका। इसमें शारीरिक रचना के आधार पर क्या व्यक्तित्व की निम्नलिखित प्रकार बताए हैं, ठीक है। ये शारीरिक रचना के अनुसार क्या किए हैं, साइकी एंड कैरेक्टर में व्यक्तित्व को डिवाइड किया है। जैसे पहला इन लोग इन्होंने बोल दिया लंबकाय, ठीक है, क्या बोल दिया, लंबकाय, ठीक है, लंबकाय को ही हम लोग एक और नाम बोल सकते हैं कि एस्थेनिक, ठीक है, क्या बोल सकते हैं? एस्थेनिक कृशकाय, एस्थेनिक कृशकाय, और बोल सकते हैं लैप्टोसोमिक, क्या बोल सकते हैं? लैप्टोसोमिक, ठीक है, ये लंबकाय का ही, लंबकाय को ही बोल सकते हैं। फिर इसी को बोल सकते हैं शक्तिहीन, इसी को क्या बोलते हैं? शक्तिहीन। शक्तिहीन इसलिए बोला जाता है कि इस टाइप के जो आदमी होते हैं वो आप लोग का चिड़चिड़े टाइप का होते हैं, ठीक है, लंबे होंगे, चिड़चिड़े टाइप का होंगे, ठीक है, तो ध्यान में रखिएगा। सुडौल काय जो होते हैं, जैसे सुडौल काय जो आते हैं आप लोग का एथ, एस क्या एथलेटिक्स, एथलेटिक्स जो होते हैं, जो आप लोग को आ, क्या बोल सकते हैं, कोई भी गेम खेलने वाले, मतलब कि गेम खेलने का मतलब ये नहीं कि शारीरिक गेम, जिस तरह से आप लोग को क्रिकेटर हो गया या फिर फुटबॉल फुटबॉल वगैरह जो खेलते हैं या फिर हॉकी वगैरह ये सब जो खेलते हैं, ये सब एथलेटिक का जो होता है, क्या होता है, या फिर पैरालंपिक में ये सब दौड़ लगाते हैं या कुछ लगाते हैं, इस सब का, तो ऐसे लोग को सुडौल का है, मतलब कि सुडौल का, सुडौल काय में रखा है क्रेस्मर महोदय। गोलकाय, गोलकाय क्या होता है? गोलकाय का मतलब क्या हो गया आप लोग, जैसे इसको मैं स्थूलकाय भी बोल सकते हैं उसका, गोलकाय का मतलब बोल सकते हैं स्थूलकाय, क्या स्थूलकाय भी बोल सकते हैं, या इसी को बोल सकते हैं क्या पिकनिक, पिकनिक भी बोल सकते हैं, इसी को बोल सकते हैं साइक साइक्लॉयड, क्या बोल सकते हैं साइक्लॉयड, साइक्लॉयड बोल सकते हैं। तो ये आप लोग का गोलकाय श्रेणी में मतलब कि ठीक है रखा गया है। ऐसे व्यक्ति जो होते हैं, गोलकाय व्यक्ति जो होते हैं, एकदम खुशमिसा खुशमिजाज होते हैं, मस्त रहते हैं, ठीक है, सभी से मिलनसार भी होते हैं। असाधारण जिसको बोल सकते हैं, असाधारण को बोल सकते हैं कि मिश्रित डाइप्लास्टिक या फिर विशालकाय वाले क्षेत्र में मतलब कि में रखा गया है, ठीक है, डाइप्लास्टिक विशालकाय शरीर इसको में होता है। ये आप लोग का क्रेस्मर के अनुसार बताया गया। युंग महोदय के अनुसार क्या था कि शिक्षा मनोवैज्ञानिक युंग ने अपनी पुस्तक साइकोलॉजिकल टाइप्स, ठीक है, क्रेस्मर का क्या था साइकी एंड कैरेक्टर, यह पुस्तक में इन्होंने ऐसे लिखा है। लेकिन युंग महोदय का क्या कहना है, इनकी पुस्तक थी साइकोलॉजिकल टाइप्स में मनुष्य के प्रकृति के आधार पर व्यक्तित्व का, ठीक है, यह शारीरिक रचना के अनुसार क्रेस्मर महोदय का बांटा गया है। यहाँ युंग महोदय ने किससे मनुष्य के प्रकृति के आधार पर व्यक्तित्व का निम्नलिखित तीन प्रकार बनाए हैं। क्या क्या बनाए हैं, ऐसे मेनली रूप से दो ही प्रकार, लेकिन तीन प्रकार यहाँ पे देख लीजिए क्या क्या है।
ठीक है, तीन प्रकार में, जैसे अंतर्व्यक्ति, अंतर्मुखी, सॉरी अंतर्व्यक्ति मैंने बोल दिया, अंतर्मुखी। अंतर्मुखी का इंग्लिश में बोल सकते हैं इसको इंट्रोवर्ट। क्या बोल सकते हैं? इंट्रोवर्ट। तो ध्यान में रखिएगा ये चीज़ें। इंट्रोवर्ट क्या होता है कि इस प्रकार के व्यक्तित्व के लोगों का स्वभाव, आदतें, गुण बाह्य रूप से दिखाई नहीं देते हैं। अंतर का मतलब कि अंदर, मतलब कि ठीक है, तो इनके जो स्वभाव, आदतें, गुण बाह्य रूप से दिखाई नहीं देते हैं। ये आत्मकेंद्रित होते हैं और सदा अपने आप में मस्त रहते हैं। सदा क्या रहते हैं? अपने आप में मस्त रहते हैं, ठीक है। ऐसे व्यक्ति क्या होते हैं? संकोची, लज्जाशील, एकांत प्रिय, मितभाषी, जल्दी घबराने वाले, आत्मकेंद्रित तथा आत्मचिंतन करने वाले व्यक्ति होते हैं। जैसे इसमें क्या आ जाएंगे, अंतर्मुखी व्यक्ति में क्या आ जाएंगे? तो राइटर आ जाएगा, जिसको बोल सकते हैं लेखक, ठीक है। फिर आप लोग का विचारक भी आ जाएगा, लेखक, विचारक, वैज्ञानिक या दार्शनिक वगैरह भी आ जाएगा। इसको में क्या दार्शनिक वगैरह भी आ जाएगा। तो ये सब ध्यान में रखिएगा आप लोग, ठीक है, ये सब ध्यान में रखिएगा <clears throat> कि अंतर्मुखी व्यक्तित्व के अंतर्गत क्या क्या आ सकते हैं। तो लेखक, विचारक, वैज्ञानिक, दार्शनिक इत्यादि ये सब आ सकते हैं, ठीक है। फिर युंग महोदय दूसरा जो व्यक्तित्व का पार्ट रखे हैं ये बहिर्मुखी है, ठीक है। बहिर्मुखी में क्या है कि इस प्रकार के व्यक्तित्व के लोगों के रुचि जो होता है बाह्य जगत में होती है। ऐसे जो लोग होते हैं वो बाह्य, ठीक है, बाहरी दुनिया के मतलब कि जगत में क्या बोल सकते हैं कि लोगों से होता है, ठीक है। रुचि जो होता है बाहरी दुनिया में। जैसे ऐसे व्यक्ति व्यवहार में क्या होता है, कुशल, चिंतामुक्त, सामाजिक, आशावादी, साहसी तथा लोकप्रिय प्रवृत्ति के होते हैं, ठीक है। अब ऐसे व्यक्ति इंट्रोवर्ट, ये सॉरी इंट्रोवर्ट नहीं बल्कि एक्स्ट्रो एक्सट्रोवर्ट बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं इंग्लिश में? एक्सट्रोवर्ट बोलते हैं, ठीक है। <clears throat> इसको बोलते हैं बहिर्मुखी पर्सनालिटी। व्यक्तित्व का मतलब जानते ही हैं, पर्सनालिटी, ठीक है। तो एक्सट्रोवर्ट व्यक्तित्व के ऐसे व्यक्ति को क्या क्या कौन कौन हो सकते हैं, तो जैसे इसको में हो सकते हैं आप लोग का जो नेता वगैरह हो गया, ठीक है, नेता राजनेता जिसको बोल सकते हैं, शिक्षक वगैरह जो हो गया, टीचर्स वगैरह जो हो गया, फिर सामाजिक कार्यकर्ता जो होते हैं, सोशल वर्कर जो होते हैं, ये सब आप लोग के आ जाएंगे बहिर्मुखी, मतलब कि बाहरी लोगों से मेल मिलाप करने के, कैसे मतलब कि बच्चों को या फिर कैसे नेता लोग कैसे मतलब कि पोट लेता है क्या जनता लोग के कि हम ये करेंगे वो करेंगे, आत्मविश्वास मतलब कि जगाता कि नहीं हम ही को वोट दीजिए ऐसे। तो ये क्या होते हैं कि कुशल, चिंतामुक्त, सामाजिक और आशावादी एवं लोकप्रिय प्रवृत्ति के होते हैं। ऐसे व्यक्तित्व वाले को क्या बोलते हैं, बहिर्मुखी व्यक्तित्व वाला, ठीक है।
तीसरा के रूप में तीसरा जो है उभयमुखी व्यक्तित्व वाला जो होता है, इसको बोलते हैं उभयमुखी का मतलब होता है आप लोग का एम्बीमेंट, एम्बीवर्ट। क्या बोलते हैं? एम्बीवर्ट, एम्बीवर्ट, ठीक है। इंट्रोवर्ट, एक्सट्रोवर्ट और एम्बीवर्ट होता है, उभयमुखी होता है, अंतर्मुखी, बहिर्मुखी और उभयमुखी होता है, ठीक है। तो उभयमुखी जो होता है, इस प्रकार के व्यक्तित्व में अंतर्मुखी व बहिर्मुखी दोनों प्रकार के गुण पाए जाते हैं। इस प्रकार के व्यक्ति एक अच्छे लेखक या वक्ता बन सकते हैं, ठीक है। तो देखिए ये आप लोग का युंग महोदय के अनुसार था, ठीक है। स्प्रेंसर के अनुसार क्या है कि शिक्षा मनोवैज्ञानिक स्प्रेंगर, सॉरी स्प्रेंसर नहीं स्प्रेंगर, स्प्रेंगर अपनी पुस्तक में क्या लिखे हैं, अपनी उनकी पुस्तक का नाम था टाइप्स ऑफ मैन। इसमें व्यक्तित्व के प्रकार के बारे में कुछ इस प्रकार बताया गया है। बताया गया है सैद्धांतिक व्यक्तित्व, आर्थिक व्यक्तित्व, सामाजिक व्यक्तित्व, राजनीतिक, धार्मिक, कलात्मक व्यक्तित्व। अब देख लेते हैं इन इन सबों के एग्जाम्पल, ठीक है। कि सैद्धांतिक व्यक्तित्व में क्या क्या आ सकते हैं, जैसे ये सब में आप लोग का लेखक ये सब सैद्धांतिक में आ जाते हैं। लेखक मतलब राइटर बोल सकते हैं, साहित्यकार बोल सकते हैं, वैज्ञानिक बोल सकते हैं, ठीक है। साहित्यकार हो गया, वैज्ञानिक हो गया, पत्रकार, ये सब जो आ जाएगा ये आ जाएंगे आप लोग को सैद्धांतिक व्यक्तित्व वाले में, ठीक है। अब आइए आप लोग को आर्थिक व्यक्तित्व वाले, ये किनका, स्प्रेंगर महोदय के अनुसार ये अपनी पुस्तक में टाइप्स ऑफ इंडिया में लिखे थे, ठीक है। आप लोग अब आर्थिक वाले में आ जाएंगे, जिसको बोलते हैं इकोनॉमिकली, ठीक है, इकोनॉमिक। तो उस वाले व्यक्तित्व, वैसे व्यक्तित्व वाले लोग जो होते हैं क्या होते हैं, दुकानदारी, दुकानदारी जो होता है वो संभालते हैं, दुकानदारी या फिर व्यापारी वगैरह जो होते हैं वो होते हैं, या फिर बोल सकते हैं कि उद्योगपति, ये सब जो होते हैं, क्या उद्योगपति ये सब जो होते हैं, ऐसे व्यक्तित्व, आर्थिक व्यक्तित्व वाले जो होते हैं, ये सब चीज़ें मतलब कि ऐसे व्यक्ति बन सकते हैं, ठीक है। राज, सॉरी, सामाजिक व्यक्तित्व क्या होता है, सोशल वर्कर, सोशल पर्सनालिटी वाले। तो सामाजिक व्यक्तित्व वाले में क्या आ सकते हैं, जैसे आप लोग का भी बताए कि शिक्षक जो होता है सामाजिक व्यक्तित्व वाले, ठीक है, युंग महोदय के अनुसार ये सब चीज़ें बोल सकते हैं अभी जो पढ़ाया। या फिर सामाजिक कार्यकर्ता जो सोशल वर्कर होता है इत्यादि, वो सब चीज़ें सामाजिक व्यक्तित्व वाले होते हैं। जैसे राजनीतिक में आप लोग को बताए नेता, राजनेता, ये सब वो सब आ जाते हैं, लीडर वगैरह, ठीक है। लीड मतलब कि लीडर क्या होता है, लीड करने की मतलब कि क्षमता होती है उसको में, ठीक है। बहुत सारे लोगों को लीड करने की क्षमता होती है, उसी को लीडर बोलते हैं। अब धार्मिक व्यक्तित्व वाले जो होते हैं, अब धार्मिक में समझ ही रहे हैं कि क्या क्या आ सकते हैं। तो धार्मिक व्यक्तित्व वाले वैसे व्यक्तित्व वाले लोग क्या होते हैं, जैसे पुजारी हो गए, क्या मंदिर का पुजारी हो गए। फिर आप लोग कह सकते हैं कि संत महात्मा, क्या संत महात्मा, ये सब जो हो गए, तो वो सब आप लोग को आ जाएंगे धार्मिक व्यक्तित्व वाले में। और कलात्मक में आप लोग को पता ही है कि जो कला दिखाता है, कला कला कौन दिखाता है बताइए। कोई या, या तो आप लोग को हो गया पेंटर, क्या होता है चित्रकारी जो हो गया, चित्रकार बनेगा, पेंटिंग करेगा, ठीक है। या फिर बोल सकते हैं मूर्तिकार होगा, ठीक है, या कलाकार होगा इत्यादि। ये सब जो होंगे कलात्मक व्यक्तित्व वाले होंगे, ठीक है। उम्मीद है कि आप लोग को वीडियो अच्छा लग रहा होगा। अगर अच्छा लग रहा होगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर करते रहिए ताकि उन लोगों को भी ये सब चीज़ें पढ़ने को मिल सके, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट, व्यक्तित्व परीक्षण। क्या व्यक्तित्व परीक्षण के बारे में कुछ देख लेते हैं, ठीक है। व्यक्तित्व परीक्षण के मापन के लिए अनेक विधियों और परीक्षणों का प्रयोग किया जाता है, जिस जिनमें से कुछ महत्वपूर्ण विधियां इस प्रकार है, ठीक है। वो तो व्यक्ति का व्यक्तित्व का क्या था, आ, पर ये आप लोग का अर्थ जान लिए, विशेषता जान लिए, प्रकार जान लिए। अब आइए व्यक्तित्व परीक्षण के बारे में जानते हैं क्या होता है। तो व्यक्तित्व परीक्षण क्या होता है, मापन के लिए अनेक विधियों और परीक्षणों का प्रयोग किया जाता है। पर्सनालिटी मापने के लिए अनेक विधियों और परीक्षणों का क्या किया जाता है, प्रयोग किया जाता है, जिनमें से कुछ महत्वपूर्ण विधियां इस तरह से। आत्मनिष्ठ विधि, ठीक है। आत्मनिष्ठ विधि में क्या होता है, कैसे हम लोग व्यक्तित्व को पर्सन ये पर्सनालिटी को क्या करते हैं कि मापते हैं। तो इस विधि में पर्सनालिटी का जो जांच स्वयं परीक्षक द्वारा किया जाता है। क्या किया जाता है, स्वयं परीक्षक द्वारा किया जाता है। इस परीक्षण की प्रमुख विधि निम्नलिखित है। जैसे आत्मनिष्ठ विधि जो होता है, जो व्यक्ति जो होता है स्वयं क्या होता है, परीक्षक द्वारा, मतलब खुद के द्वारा किया जाता है। इस परीक्षण का प्रमुख विधि इस तरह से कि जीवन इतिहास विधि, प्रश्नावली विधि, साक्षात्कार विधि और आत्मकथन विधि। ये सब विधियों के द्वारा आप आत्मनिष्ठ विधि को क्या कर सकते हैं, मतलब कि माप सकते हैं, ठीक है। फिर दूसरा बोल सकते हैं वस्तुनिष्ठ विधि। वस्तुनिष्ठ विधि में इस विधि में व्यक्ति के बाह्य आचरण का अध्ययन किया जाता है। हाइस परीक्षण की प्रमुख विधियां निम्न है। नियंत्रित निरीक्षण विधि, मापन निरीक्षण विधि, मापन रेखा विधि, शारीरिक परीक्षण विधि, शारीरिक परीक्षण विधि। तो ऐसे इन सब विधियों से क्या बोल सकते हैं हम लोग, वस्तुनिष्ठ विधि, ठीक है, को माप सकते हैं। फिर आता है प्रक्षेपी विधि। यह विधि किसी भी विधियों में सबसे क्या होता है, यह विधि सभी विधियों में क्या होता है, सबसे महत्वपूर्ण होता है प्रक्षेपी विधि। इस विधि में परीक्षार्थियों के सामने ऐसी उत्तेजक परिस्थितियां प्रस्तुत की जाती है जिसमें बालक के मन में एकत्रित हुई बातें अपने आप ही बाहर आ जाती है और इस प्रकार के परीक्षण की प्रमुख विधि निम्नलिखित है। यह जो प्रक्षेपी विधि है इसको बहुत ही महत्वपूर्ण माना है सभी विधियों में। जैसे आप लोग का बहुत सारे विधियों जैसे रोर्शाक जो भी स्याही धब्बा परीक्षण जो है, इंक बोर्ड जिसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं? इंक बोर्ड, ठीक है। स्याही धब्बा परीक्षण जो होता है क्या होता है देख लेते हैं हम लोग। तो इस संक्षेप, इसे संक्षेप में क्या बोलते हैं? आर आई टी. क्या बोलते हैं इसे संक्षेप में? आर आई टी बोलते हैं, ठीक है। इस जिसका पूरा नाम होता है, क्या होता है पूरा नाम? रोर्शाक इंक रोट टेस्ट, ठीक है। रोर्शाक जो इंक रोट जो होता है या इंक बोर्ड जिसको बोल सकते हैं, टेस्ट होता है। इस परीक्षण का निर्माण हरमन रोर्शाक महोदय ने किया था, जो कि स्विस मनोवैज्ञानिक थे, स्विट्जरलैंड के मनोवैज्ञानिक थे। इसमें दस क्या होते हैं? कार्ड होते हैं। जैसे आप लोग को पूछ लेंगे कि जो रोर्शाक जो होता है वो उसमें से उसमें क्या होता है, मतलब कितना कार्ड होता है, तो ध्यान में रखिए कि दस कार्ड होते हैं। ये कार्ड की संख्या जो होता है एक चार एक चार पाँच छः सात पर क्या होता है कि सफ़ेद रंग होते हैं। एक चार पाँच सात पाँच छः सात पे क्या होते हैं? सफ़ेद रंग होते हैं। कार्ड संख्या दो और तीन पे क्या होते हैं? दो और तीन पे काले, सफ़ेद और लाल रंग होते हैं, ठीक है। कार्ड तथा कार्ड संख्या आठ नौ दस पर कई रंगों में क्या होता है? मसिलक्ष्य बनते हैं, मसिलक्ष्य बने होते हैं। ये कार्ड एक एक करके क्या होता है? क्रमिक रूप से व्यक्ति के सामने प्रस्तुत किए जाते हैं और पूछा जाता है कि मसिलक्ष्य में क्या दिखाई दे रहा है। तो इस तरह से आप लोग का आर आई टी जो होता है, रोर्शाक इंक रोट क्या होता है, टेस्ट किया जाता है, ठीक है। अब आइए नेक्स्ट जो ये सब आते हैं प्रक्षेपी विधि में, ठीक है। नेक्स्ट आप लोग बोल सकते हैं कि प्रासंगिक क्या होता है? अंतर्बोध परीक्षण। प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण जिसको बोल सकते हैं टी ए टी, इसका शॉर्ट फॉर्म में क्या होता है? T A T. T A T का फुल फॉर्म क्या होता है आप लोग देख लीजिए, थेमेटिक एपरसेप्शन, क्या एपरसेप्शन, थेमेटिक एपरसेप्शन टेस्ट, इसको बोलते हैं टी ए टी। तो कभी-कभी टी ए टी का फुल फॉर्म भी पूछ लेते हैं, तो ध्यान में रखिएगा आप लोग। इस परीक्षण का निर्माण मॉर्गन तथा मुरे, इस परीक्षण का जो निर्माण किया था वो किसने किया था? मॉर्गन तथा मुरे महोदय ने किया था, ठीक है, टी ए टी का। अब देखिए इस परीक्षण का निर्माण मॉर्गन और मुर्गे, मुरे ने उन्नीस सौ कितना में किया था? उन्नीस सौ पैंतीस में किया था। इसे कथानक बोध परीक्षण भी कहते हैं। क्या? कथानक बोध परीक्षण, कथन कहकर, ठीक है।
इसमें तीस चित्रों का क्या प्रयोग किया जाता है? इसमें तीस चित्रों का प्रयोग किया जाता है का किया जाता है, ठीक है। जैसे रोडसा वाला में कितना दस कार्ड का प्रयोग किया जाता था, लेकिन इसमें बोल देगा प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण जो होता है टी ए टी जिसको बोल सकते हैं, टी ए टी विधि के विधि में क्या होता है, मतलब कितने चित्रों का मतलब प्रयोग किया जाता है, तो तीस चित्रों का, जिसको में दस क्या होता है, महिला का होता है, वोमेन्स का होगा जिसको बोल सकते हैं फीमेल, फिर दस आप लोग का पुरुष का होगा, मेल होता है, और दस जो होगा महिला, महिलाओं तथा पुरुष दोनों को के लिए किया जाएगा, ठीक है। तो मेल और फीमेल दोनों के लिए दस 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 मतलब कि तीस हो जाएंगे, ठीक है। पहला में क्या दस सिर्फ और सिर्फ महिलाओं के लिए, दस फिर पुरुषों के लिए सिर्फ, और दस जो चित्र होंगे महिलाओं और पुरुषों दोनों के लिए होता है। तो ये आप लोग का प्रासंगिक अंतर्बोध जिसको बोल सकते हैं टी ए टी विधि, ठीक है। ये व्यक्तित्व मापने का एक ऐसा भी विधि है। फिर आप लोग आइए बालक अंतर्मो अंतर्बोध विधि। बालक अंतर्बोध विधि जो होता है क्या होता है, इसे संक्षेप में सी ए टी बोलते हैं, आप कैट मत समझ लीजिएगा। सी ए टी का मतलब होता है चिल्ड्रन परसेप्शन टेस्ट होता है। क्या होता है? चिल्ड्रन अपरसेप्शन टेस्ट होता है, ठीक है। ये इस परीक्षण का निर्माण लियोपोल्ड ब्लांक ने किया था। इस परीक्षण का जो निर्माण प्रतिपादक जिसको बोल सकते हैं लियोपोल्ड ब्लांक बोल सकते हैं, लियोपोल्ड ब्लांक, ठीक है। 1948 में किया गया था। सी ए टी का जो परीक्षण किया गया था वो कितना में किया गया था? 1948 में। और टी ए टी का परीक्षण 1935 में, तो ध्यान में रखते जाइएगा, ठीक है। इसमें क्या होता है, दस चित्र होता है। इसमें दस चित्र, सभी चित्र किसी न किसी जानवर के बने होते हैं जो पुरुषों जैसा व्यवहार करते हुए दिखाई देते हैं। इसके द्वारा बालकों के रुचियों और उनके क्रियाओं को पता लगाने पता के बारे में पता चलाता है, ठीक है। तो ये आप लोग का बालक अंतर्बोध परीक्षण जिसको बोल सकते हैं सी ए टी, ठीक है, चिल्ड्रन परसेप्शन टेस्ट होता है। अब आइए आप लोग का वरिष्ठ अंतर्बोध परीक्षण जिसको बोलते हैं एस ए टी, वो तो कैट था, ये सेट है, एस ए टी, जिसका फुल फॉर्म जो होता है सीनियर अपरसेप्शन टेस्ट होता है। सी ए टी जो था children apperception test, S A T जो है ये आप लोग का सीनियर अपरसेप्शन टेस्ट होता है। इसका निर्माण लियोपोल्ड ब्लांक ने किया था। इसका भी निर्माण किसने किया था? तो लियोपोल्ड ब्लांक ने किया था, लेकिन ये जो है पचास वर्ष से अधिक आयु के लिए इसमें कितने कार्ड होते हैं? सिक्सटीन कार्ड होते हैं। तो ये सब ध्यान में रखिए कि सी ए टी में कितने चित्र होते हैं, तो दस चित्र होते हैं। अगर एस ए टी के बात कर दिया जाए, ठीक है, सीनियर अपरसेप्शन टेस्ट में, तो कुल कार्ड इसको में सिक्सटीन होते हैं, लेकिन कितने वर्ष से आयु के ऊपर होते हैं, तो पचास वर्ष से, मतलब कि बुजुर्गों के लिए किया जाता है, ठीक है, जिसको बोल सकते हैं ना वरिष्ठ अंतर्बोध परीक्षण। फिर ये आप लोग का व्यक्तित्व जो है लगभग समाप्त हो गया। तो उम्मीद करते हैं आप लोग को समझ में आ गया पर्सनालिटी, ठीक है। इतना आप लोग को एग्जाम में अगर लिखना होगा तो लिख सकते हैं। और भी बहुत सारे टेस्ट होते हैं जो जिससे कह सकते हैं, जैसे आप लोग का एक हो गया आरपी टेस्ट हो गया, क्या आरपी टेस्ट, रोल प्ले विधि हो गया, जिसका प्रतिपादक कौन थे, जे एल मोरेनो, क्या जे एल मोरेनो थे, ठीक है। इसमें क्या होता है, नाट्य या फिर अभिनय विधि जैसे का प्रयोग करते हैं, ठीक है ना। जैसे और भी पर, होते हैं क्या, जैसे एस सी टी होता है, क्या एस सी टी भी होता है, जिसको बोल सकते हैं sentence complete test, sentence complete test होता है, जिसको बोल सकते हैं कि वाक्य पूर्ति परीक्षण। इसका प्रतिपादक बोल सकते हैं कि पायने व टेंडलर थे, क्या पायने व टेंडलर, पायने व टेंडलर, टेंडलर जिसको बोल सकते हैं, ठीक है। वो थे जो उन्नीस सौ तीस में इन क्या किया था इन्होंने, एस सी टी का निर्माण किया था, मतलब कि प्रयोग किया था, ठीक है। लेकिन इसका सर्वप्रथम एबिंगहॉस भारत में विश्व, अब एस सी टी का जो सेंटेंस बोले ना कंप्लीट टेस्ट, इसका जो भारत में प्रयोग किया गया था सबसे पहले वो किसने किया था, तो विश्वनाथ मुखर्जी किए थे। ये ध्यान में रख सकते हैं आप लोग कि एस सी टी का जो सर्वप्रथम प्रयोग किया गया था किसके द्वारा किया गया था भारत में, तो विश्वनाथ मुखर्जी के द्वारा। लेकिन पूरा वर्ल्ड की बात करें तो एबिंगहॉस के द्वारा किया जाएगा, ठीक है। जैसे इसमें अधूरे वाक्य को क्या करना रहता था, पूरा वाक्य पूरा करना रहता था। जैसे बोल सकते हैं मेरे आदर्श व्यक्ति डैश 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 दे दिया, ठीक है। जैसे मेरी इच्छा है कि, अब मेरी इच्छा है कि, उसके बाद डैश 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 दे दिया, तो इसको पूरा कीजिए वाक्य को। तो इस तरह से आप लोग का एस सी टी का क्या किया जाता था, इंपॉर्टेंट है, आप लोग ध्यान में रख सकते हैं, प्रयोग किया जाता था सेंटेंस कंप्लीट टेस्ट, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों कि आप लोग को ये व्यक्तित्व जो पर्सनालिटी की जो बातें समझ में आई होंगी, ठीक है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर करते रहिए। फिर मिलते हैं आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।